हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम फिर बात करने वाले हैं IOC के शेयर के ऊपर। फिर से एक बार आपको अपडेट दूंगा कि कब तक आपको शेयर जो बोनस शेयर है वो मिलते हुए देखने को मिलेंगे। प्लस दोस्तों कुछ खबर निकल कर आ रही है IOC पर दोस्तों, ICICI Direct के नए टारगेट्स निकल कर आ रहे हैं, उस पर बात करेंगे। 22 मिलियंस प्लस की वॉल्यूम आज स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है और क्या होंगे 3 जुलाई के टारगेट, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको फिर से रिकैप दे दूं कि IOC जो है वो 740 करोड़ का INVESTMENT करने वाली है डिगबॉय रिफाइनरी के अंदर, जिससे डिगबॉय रिफाइनरी की जो कैपेसिटी है वो बढ़ती हुई देखने को मिलेगी। चलिए ये एक दिन पुरानी खबर हो गई है, अभी जो करंट खबर निकल कर आई है वो देख सकते हैं आप। IOC shares, Indian Oil shares trade ex bonus, buy और hold, what ICICI Securities recommend. तो ICICI Securities की तरफ से टारगेट निकल कर आए और आपको टारगेट बता दूं तो दोस्तों टारगेट्स वापस से रिवाइज करते हुए देखने को मिल रही है और जो टारगेट्स निकल कर आए हैं वो है 85 रुपीस। और दोस्तों IOC के ऊपर कुछ उनका कहना भी है, उस पर अगर बात करें तो आप देख सकते हैं due to higher crude oil cost company आपको काफ़ी अच्छे ट्रिगर्स दे सकती है, अच्छी तेज़ी स्टॉक में आ सकती है। प्लस दोस्तों कंपनी पिछले कुछ सालों से काफ़ी अच्छा DIVIDEND पे आउट भी कर रही है, तो डेफिनेटली आप इस स्टॉक को बाय कर सकते हैं with a near term target of rupees 85। अब अगर बात कर ले बोनस शेयर कब मिलेंगे, तो अकॉर्डिंग टू दोस्तों CDSL बोनस Shares 15 दिन बाद मिलते हुए देखने को मिलेंगे, बट डेफिनेटली ये 15 दिन नहीं लगेंगे, मिनिमम 7 दिन लगेंगे, क्योंकि दोस्तों BSE के साथ इशू में BSE के साथ भी ऐसे होता हुआ देखने को मिला था, 15 दिन का टाइम लिख गया लिखा हुआ था, बट डेफिनेटली 7 दिन के अंदर अंदर आपको शेयर मिलते हुए देखने को मिलेंगे। और मुझे लगता है कि दोस्तों फ्राइडे जो आएगा, अगला अगला जो फ्राइडे आएगा नई आप कहते हैं कि नए वीक में, तो फ्राइडे के पहले पहले आपके account में जो बोनस Shares है वो क्रेडिट हो जाएंगे। और अभी आपको जो लॉस दिखा रहा है उससे आपको घबराना नहीं है, ये आपका करंट लॉस नहीं है, आपका जो एवरेज प्राइस है वो आपको मालूम पड़ जाएगा 7 दिनों के अंदर अंदर, डेफिनेटली आपके जो Shares है वो account में आ जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं स्टॉक की, तो दोस्तों सेवेंटी फोर रुपीज सेवेंटी पैसे पर शेयर ने क्लोजिंग दी है, बट डेफिनेटली क्लोजिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट थी आज की। आज लो से शेयर ढाई परसेंट रिकवर होता हुआ देखने को मिला है, लगभग सेवेंटी थ्री रुपीज़ के जोन्स पर शेयर आ गया था, वहां से काफ़ी अच्छी रिकवरी स्टॉक में आती हुई देखने को मिली है। अगर अपन बात करें निफ्टी की, तो निफ्टी ने आज चौंकाया है, लगभग ढाई सौ पॉइंट्स की रिकवरी दोस्तों आपको लो से निफ्टी में आती हुई देखने को मिली। एकदम निफ्टी पॉजिटिव में आ ही गया था, but definitely due to adjustments 28 points की गिरावट आपको निफ्टी में आती हुई देखने को मिली। But definitely mid cap index आज काफी अच्छी तेजी में कामकाज कर रहा था। जब निफ्टी ढाई सौ पॉइंट्स नीचे भी गया था फिर भी निफ्टी का जो मिड कैप इंडेक्स है वो फ्लैट कामकाज कर रहा था और थ्रू आउट द डे निफ्टी मिड कैप इंडेक्स जो है वो पूरे बाजार को आउट परफॉर्म करता हुआ देखने को मिला है। इसी बीच IOC के शेयर में 22 मिलियंस की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है। जब से स्टॉक में स्प्लिट आया है तब से तो जो आप कह सकते हैं कि वॉल्यूम है वो काफ़ी अच्छी होती हुई देखने को मिल रही है और डेफिनेटली लिक्विडिटी जो है वो स्टॉक की बढ़ती हुई देखने को मिल रही है। एंड आज के दिन की हाई की अगर बात करें तो सेवेंटी फाइव रुपीज़ फिफ्टीन पैसे का हाई था, सेवेंटी टू एट्टी फाइव का लो था। तो दिन के हाई से दोस्तों मात्र पचास पैसे नीचे शेयर क्लोज होता हुआ देखने को मिला है। एंड अगर अपन बात करें फिर से टारगेट्स की, तो दोस्तों ICICI Direct ने 85 रुपीस के टारगेट्स दिए, मैं आपको फिर बता दूं। एंड अगर आप बात कर ले स्टॉक के रेजिस्टेंस की, तो रेजिस्टेंस दोस्तों क्लियर होते हुए देखने को मिल रहे हैं। रेजिस्टेंस जो चार्ट थे वो फिर से अपडेट होते हुए देखने को मिल रहे हैं और जो रेजिस्टेंस सामने आ रहे हैं वो है सेवेंटी फाइव रुपीज़ सिक्सटी पैसे एंड सेवेंटी सिक्स रुपीज़ नाइन्टी फाइव पैसे। अब मंडे के दिन ये दोनों रेजिस्टेंस काम के, अगर मंडे के दिन दोस्तों जो आज का हाई है सेवेंटी फाइव टेन तोड़ेगा तो एक बड़ा आपको तेजी आती हुई देखने को मिलेगी। एंड उसके बाद जो तीन रेजिस्टेंस निकल कर आएंगे वो होंगे सेवेंटी फाइव रुपीज सिक्सटी पैसे एंड सेवेंटी सिक्स रुपीज नाइन्टी फाइव पैसे। इसलिए इन तीनों रेजिस्टेंस को आप ध्यान में रखिएगा। अगर मंडे के दिन सेवेंटी सिक्स नाइन्टी फाइव का जो हायर लेवल है वो टूटता हुआ देखने को मिलेगा तो डेफिनेटली एक बड़ा ब्रेकआउट आपको IOC के शेयर में आता हुआ देखने को मिलेगा एंड then share आपको एट्टी रुपीज की तरफ हेड होता हुआ देखने को मिल सकता है। अब अगर बात कर ले दोस्तों स्टॉक के चार्ट्स की, तो आप देख सकते हैं चार्ट्स पर क्लियरली रिटर्न है, बोनस Shares का भी B and dividend pay out का भी डी लिख रखा है, तो डेफिनेटली काफी अच्छा चार्ट पैटर्न नजर आ रहा है। एंड अगर अपन देखें तो वी शेप का चार्ट पैटर्न अभी बनता हुआ देखने को मिल रहा है। जब तक ये अस्सी रुपए का लेवल तोड़ेगा तब तक स्टॉक आपको वी शेप रिकवरी करता हुआ देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं इधर एक एट्टी रुपीज के लेवल से स्टॉक में गिरावट आई थी, लगभग सेवेंटी फाइव तक शेयर नीचे गिरा था, सेवेंटी फाइव के भी नीचे गिरा था एंड then अब रिकवरी कर रहा है। तो एक प्रॉपर वी शेप की रिकवरी अपन स्टॉक में एक्सपेक्ट कर सकते हैं और एक बढ़िया तेजी आपको स्टॉक में आती हुई देखने को मिल सकती है। चार्ट्स पर अगर देखें तो एक बहुत बड़ी आपको गिरावट भरी कैंडल नजर आ रही है, वो और कुछ नहीं दोस्तों बोनस है। एंड अब अगर बात कर लेते हैं सेटअप की, तो सेटअप क्लियर है, 73 से 77 रुपीस एक बहुत इंपॉर्टेंट रेंज में शेयर ट्रेड कर रहा है। 76.50 जो भी अपने अपन ने बात करी थी उसका लेवल जैसे ही शेयर तोड़ेगा तो इस रेंज का ब्रेकआउट आता हुआ देखने को मिलेगा और ब्रेकआउट हायर साइड पर होगा और एक बहुत अच्छा लेवल आपको स्टॉक में मिलता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अब अगर बात कर ले दोस्तों मंडे के लेवल्स की, तो मंडे के दिन seventy four, seventy three rupees fifty पैसे के जोन से सेवेंटी फोर रुपीज के जोन तक आप स्टॉक में डिप में परचेज कर सकते हैं। और इंट्राडे के अंदर सेवेंटी फाइव रुपीज पहला टारगेट, सेवेंटी सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसे दूसरा टारगेट एंड सेवेंटी सेवन रुपीज तीसरा टारगेट। तो इन तीनों टारगेट के लिए मंडे के दिन आप स्टॉक में परचेज करके चल सकते हैं और अच्छे टारगेट्स आपको लॉन्ग टर्म में भी स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं आने वाले एक से दो सालों के व्यू की, तो व्यू काफी पॉजिटिव है। जिस हिसाब से क्रूड ऑयल की प्राइसेस बढ़ रही है, डेफिनेटली ये शेयर आपको आने वाले एक से दो सालों के अंदर हंड्रेड से वन ट्वेंटी का लेवल अगेन दिखा सकता है, इसलिए कोई घबराने वाली बात नहीं है। बोनस Shares की मैंने बात कर ली है, बोनस Shares आपको आने वाले सात दिनों के अंदर या फिर कह सकते हैं कि फ्राइडे से पहले पहले आपके account में क्रेडिट हो जाएंगे। तो दोस्तों पैनिक करने की जरूरत नहीं है, स्टॉक के काफ़ी अच्छे चार्ट्स दिख रहे हैं और बड़े TARGETS आपको स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दोस्तों thank you friends watching this video.